Welcome children, today I am going to start third chapter of English of class L K G. Chapter name Vowels and Consonant. What is vowel and consonant? We make words with the help of vowels and consonant. हम लोग जितने भी वर्ड्स बनाते हैं वो vowel और consonant का हेल्प से बनाते हैं। Now start lesson. English alphabet has twenty six letter. ये मैंने प्रीवियस क्लास में पढ़ाया था कि इंग्लिश अल्फ़ाबेट में ट्वेंटी सिक्स लेटर होते हैं। Of these five are vowels and twenty one are consonant. Twenty six में से फाइव वॉवेल्स होते हैं और ट्वेंटी वन कॉन्सोनेंट होते हैं। Alphabet are into two two alphabet are divided into two parts into two alphabet को टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, vowels and consonants. What is vowel and consonant? यहाँ पर मैंने कुछ वर्कशीट बनाया है। These are alphabet है A to Z, vowel and consonant. ये जो सर्कल लेटर है A E I O and U, these are vowels. ये वॉवेल्स है A E I O and U, these are vowels. Rest of them और बाकी सब जो लेटर है उसको कॉन्सोनेंट कहते हैं। B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Y and Z, these are consonant. इसको कॉन्सोनेंट कहते हैं। Vowels, five vowels in the English alphabet are, जो मैंने अभी वर्कशीट में आपको बताया है कि इंग्लिश अल्फ़ाबेट में फाइव वॉवेल्स है। क्या क्या है? A E I O and U, वो कैपिटल लेटर में था और यहाँ स्मॉल लेटर में है। Consonant, twenty one consonant in the English alphabet are. English alphabet के जो ट्वेंटी वन कॉन्सोनेंट है वो यहाँ पे है B C D F G K L sorry H J K L M N P Q R S T V W X Y and Z. हम लोग जितने भी वर्ड्स बनाते हैं वो दोनों के बिना हेल्प से नहीं बना सकते हैं। एग्जाम्पल में हम लोग देखते हैं जी ओ गो, यहाँ पर मैं ये this is consonant and this is vowel, इसमें दोनों का यूज हुआ। सपोज थ्री लेटर वर्ड्स लिखते हैं सी ए टी कैट, इसमें भी भव ये दोनों कॉन्सोनेंट है और ये वॉवेल्स है। बिना दोनों का हेल्प से हम लोग कोई भी वर्ड नहीं बना सकते हैं।
कुछ एक्सरसाइज दिया हुआ है यहाँ पे, उसको हम लोग बुक में करेंगे। Okay, call out the vowels and tick them with red colour. Call out the consonant and tick them with blue colour. बोला जा रहा है कि जो यहाँ पर वॉवेल्स हैं उसको हम लोग टिक करना है रेड कलर से, एंड जो कॉन्सोनेंट है और उसको क्या जैसे करना है, टिक ब्लू कलर से। हम लोग वॉवेल को करेंगे रेड कलर से। First A E I O and U, these are vowels. Okay, and consonant का करेंगे ब्लू कलर से। C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Y and Z. Okay, this is homework for today. ये आप लोग का होमवर्क है, इसको do in book, इसको बुक में करेंगे। Okay, thanks.